अध्याय पहले का छठा श्लूक किसी कस्ट अत्वा आपत्ति काल से बचाव के लिए धन की रक्षा करनी चाहिए और धन खर्च करके भी इस्तिरियों की रक्षा करनी चाहिए परन्तु इस्तिरियों धन से भी अधीक आवश्यक यह है कि व्यक्ति अपनी रक्षा करे चाहिए कि वह आपत्ती अत्वा बुरे दिनों के लिए थोड़ा-थोड़ा धन बचा कर उसकी रक्षा करें, अर्थार धन का संग्रह करें, समय पढ़ने पर संचित धन से भी अधीक अपनी पत्नी की रक्षा करना आवश्यक है, क्योंकि पत्नी जीवन संगनी है, बहुत से ऐसे अफसर होते हैं, जहां धन काम नहीं आता, वहां जीवन साथी काम आता है, इसी संदर्व में, व्रिधा वस्था में पत्नी की एहम भूमिका होती है, चानक्य का विचार यह भी है कि धन और इस्त्री से भी अधीक व्यक्ति को अपनी रक्षा करनी चाहिए, अर्थार व्यक्ति का महत्व इन दोनों से अधिक है, यदि व्यक्ति का अपना ही नाश हो गया तो धन और इस्त्री का प्रयोजन ही क्या रह जाएगा, इसलिए व्यक्ति के लिए धन संग्रह और इस्त्री रक्षा की अपेक्षा समय आने पर अपनी रक्षा करना अधिक महत्व पू